पूरे दिन आपको किन-किन संगहशों से गुजरना पड़ेगा साथी किन उपाईयों को करके आप परिशानियों जे छुटकारा पासकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं हमारा ये खास चो आज का राशी फल मेश राशी अपने दम पर काम करने की इच्छा आपको सफल बनाएगी आज आपको अपने माता-पिता का वशेश खयाल रखने की जरूरत है चात्रों को चिशिक्षा में प्रवेश के लिए तैयारी करनी पड़ेगी समझदारी भरा निवेश त्वरत और अच्छा रिटर्न देगा उपाई जल में काला तिल डाल कर स्नान करें वरिश राशी धर्म से जुड़े हुए लोगों के कारे में व्रिधी का योग दिख रहा है पारिवारिक मामलों में अपनी टांग अडाने से खुद को रोके अनिथा ये उनके गुसे को आमंतिर्ट कर सकता है वित्तिय स्थिती सामाने स्थिती में रहेगी किसी बाहरी व्यक्ती को अपने प्यार भरी रिष्टे में दरार पैदा करने की इजाज़त ना दे उपाए तांबे के लोटे में तिल डालकर भगवानशिप को अभिशेक करें मिथुन राशी कार्याले पर आपकी आज नए लोगों से दोस्ती होगी पारिवारिक सदस्यों के साथ संबंधों को बचाने के लिए बेहतर होगा कि आप शांत रहें शात्रों को अपने उतावले व्याभार पर विचार करना चाहिए इमानदारी और मासूमियत आपको अपने प्रेम जीवन को सुचारू रूप से चलाने में मदद करेगी सौहार्द पूर्ण माहौल को खराब कर सकता है भौतिक सुख की व्रिद्धी होने पर छात्रों की पढ़ाई जादा नहीं हो पाएगी कोई न कोई कीमती सामान आपका खो जाएगा उपाए हनमान जी के नामों का स्मरण करते रहना चाहिए सिंग राशी आज आप अपने अनुभब का प्रयोग अपने काम को सुचारू रूप से करने के लिए करेंगे आपकी काफी दिनों से फसी हुई जमीन का सौधा होगा जिससे वित्तिय स्थिती में सुधार होगा बहुत दिनों बाद आज आप अपने लव पार्टनर के साथ काफी देर तक समय गुजारेंगे पुराने संपर्कों को पुनर जीवित करने के लिए आप प्रयास करेंगे उपाए आज आपको दाल का दान करना चाहिए कन्या राशी सेल्स और मार्किटिंग से जुड़े हुए लोगों को नए क्लाइंट मिलेंगे परिवार में समस्या को हल करने के लिए आप निश्पक्षुता और न्याय के मार्ग को अपनाएंगे शात्रों के बीच पढ़ाई में स्वस्त कॉम्पेटिशन होना चाहिए तभी सफलता मिलेगी आपको लाल्ची और दुर्भावनापून दोस्तों से दूरी बना लेनी चाहिए उपाए आज आपको लोहा नहीं खरीदना चाहिए तुला राशी आज कारे स्थल पर आपके अच्छे मीर्या संपर्क आपके काम आएंगे परिवार के सदस्यूं के साथ किसी धार्मकिस्थान की यात्रा का योग बन रहा है सुस्त रहने के लिए आपको प्रिसंण रहना चाहिए आर्थिक कर्ज लेने से खुद को रोकना ही बहतर होगा उपाए बुद्धी को प्रखर बनाने के लिए आपको मा सरस्वती की वंदना करनी चाहिए व्रिशक राशी कारियों को शेगृता से करने की शमता धीमे गती से काम करने वालों को प्रेरित करेगी आज आपका आत्म विश्वास और उर्जा उची रहेगी पढ़ाई करने वाले चात्र आज किसी शेत्र में सम्मानित होंगे अपने लव पार्टनर की भावनाव को समझेंगे उपाए आज आज आपको सुन्दर कांट का पार्ट करना चाहिए धनू राशी कारे स्थल पर किसी भी कीमत पर गपशप में शामिल ना हूँ व्यापार में आज कोई समझोता होगा जो भविश्य में आपकी प्रगती के लिए बहुत जरूरी है रीड की हड़ी को स्वस्त रखने के लिए रिलाक्सेशन तक्नीक का इस्तेमाल करे आपको रिश्टो पर विश्वास बनाई रखना होगा ताकि आप उनके साथ समस्याई साज़ा कर सके उपाई रेवडी गरीबों में बाटे मगर राशी कारे स्थल पर अपने को मजबूत करने के लिए स्वेम को प्रूफ करना पड़ेगा आपको पारिवारिक तनाप को गंभीरता से लेने की जरूरत है घर में सोहार्द बनाए रखने के लिए तुरंट कोई समधान निकालना बहतर होगा आज आपका किसी की प्रती आकर्शन बढ़ेगा उपाई स्विटी की माला धारन करें कुम्ब राशी आज शाम को बच्चों के साथ समय बिताएं और उनके साथ खेल कूत की गतिविधी में शामिल भी हूँ माता पिता को पढ़ने वाले चात्रों के साथ उनकी पढ़ाई पर चर्चा करनी चाहिए प्रेम बंधन आकर्शन और आपसी प्रेम पर आधारित रहेगा आज आप योग और व्यायाम करें उपाए आज प्रदोश काल में घी का दीपक पीपल के व्रक्ष की जड़ में रख कर प्रणाम करें मीन राशी आज आप लगतार प्रयास से महद्वपून परियोजनाओं को समय पर पूरा करने में सफल होंगे पारिवारिक बिजनिस में कुटुंब के लोगों से विवाद बढ़ता हुआ दिख रहा है आपके कोई भी परियोजनाओं पैसे की कमी के कारण नहीं रुकेगी आज परिस्तितियों में अचानक हुए कुछ बदलाव आपको नई दिशा में ले जा सकते हैं उपाए काला सुर्मा आखों में लगाएं जाहिरे आज के समय में बहुत से ऐसे लोग हैं जो राशी फल में विश्वास रखते हैं और उनकी राशी उनके लिए कारगर भी सामित होती है ऐसे लोगों के लिए हम रोजाना अपना ये शो लेकर आते ही ताकि वो अपनी दन्चारिया को जान सकें खेर आज के राशी फल में बस इतना ही देश दुनिया की तवाम ख़बरों की जानकारी के लिए बने रहे हैं